नमस्कार मैं राजकिश्व विस्ट, फॉर्मल लेंग्विज एन आटोमेटा थियोरी की इस लेक्चर सरीज के इस लेक्चर में हम डिटरमिनिस्टिक तथा नॉन डिटरमिनिस्टिक फाइनाइट आटोमेटा के बारे में सीखेंगे आईए देखते हैं इस लेक्चर में हम क्या क्या सीखेंगे सरपर्थम फाइनाइट आटोमेटा के बारे में सीखेंगे डिटरमिनिस्टिक फाइनाइट आटोमेटा अर्थाथ डिएफे के बारे में सीखेंगे Languages के लिए DFA डिजाइन करना सिखेंगे Non-Deterministic Finite Automator अर्थात NFA के बारे में सिखेंगे Languages के लिए NFA डिजाइन करना सिखेंगे अंत में DFA तथा NFA द्वारा accept की जाने वाली Languages के बारे में सिखेंगे Finite Automator Finite Automator Digital Computer का एक Abstract Model है जो किसी दिये हुए Alphabet M Language के लिए यहां निरने देता है कि कोई String इस Language में है अथवा नहीं इसमें सिमित संख्या में States होती है Finite Automator में मुख्यता तीन Components होते है पहला Input Tape यह एक Input File है जो कि cells में विभाजित होती है एक cell एक ही सिम्बल को रख सकता है हम यहां मान लेते हैं कि Input दिये गए Alphabet की एक String है जो कि Tape में बाएं से दाएं की तरफ लिखी गई है तूसरा Reading Head यहां String को Read करने का काम करता है एक टाइम पर एक सिम्बल को Read करते वे दाएं तरफ को चलता है तीसरा Control Unit यहां निरधारित करता है कि Automator किसी समय में किस स्टेट में रहेगा एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जाने का निरधारं Transition Function द्वारा होता है यहां पर दिखाया गया डाइग्राम Finite Automaton की स्कीम को प्रदर्शित करता है Diagrammatic Representation of Finite Automaton Finite Automaton को डाइग्राम के माध्यम से दिखाने के लिए तिसी स्टेट को हम सर्किल से दिखाते हैं प्रारम्भिक स्टेट को सर्कल तथा उसमें लगे एक एरो से दिखाते हैं Final स्टेट को डबल सर्किल से दिखाते हैं कोई दो स्टेट्स Q1 तथा Q2 के बीच में किसी सिंबल A के लिए Transition को दोनों स्टेट्स के बीच में एक डिरेक्शन के साथ एरो तथा सिंबल A की साहिता से दिखाते हैं वर्किंग आउफ फाइनाइट ऑटोमेटन प्रारम में हम यह मान लेते हैं कि ऑटोमेटन प्रारम्बिक स्टेट में है यह एक समय में बाएं से दाएं और एक सिंबल अथवा लेटर को पढ़ता है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाना ट्रांजिस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट machine है जिसमें हर एक input state तथा symbol के लिए किसी state में केवल एक ही transition दिखाया गया होता है अब चारिक रूप से dfa को हम 5 elements के set md equal to q sigma delta q0 f के रूप में दिखाते हैं जहां q states का set है sigma alphabet को delta q cross sigma से q में transition function को q0 प्रानविक state को तथा f final states की sets को दिखाता है lmd automated md द्वारा accept की जाने वाली language होगी किसी string w को process करने के लिए हम generalized transition function का प्रयोग करते हैं जो इस प्रकार से define होता है यदि w equal to a1 a2 up to an हो जहां a1 से लेकर an सभी sigma के symbols हों तो delta star q0, a1 a2 up to an equal to delta star delta q0, a2 up to an तथा delta star q0, lambda equal to q0 होगा यह एक recursive definition है कुछ उदारों के माध्यम से finite automated design करना सीखते हैं पहला उदारन लेते हैं जिसमें sigma equal to a, b दिया गया है तता हमें a से प्रारम्र होने वाली strings के लिए dfa बनानी है सरवरतम हम प्रारम्रिक state से symbol a के लिए transition नई state q1 में दिखाते हैं क्योंकि किवल एक a भी इस language की परिभाश्य को संतुष्ट कर रहा है अतहर इस state q1 को हम final state बनाते हैं step 1 में इसे देखें प्रारम्रिक state से b आने पर string accept नहीं होनी चाहिए अतहा string b से प्रारम्र होने पर हम transition एक लग state q2 पर दिखाएंगे जहां से या कभी भी final state पर नहीं पहुंच सके इसे dead state भी कहते हैं अर्थात इससे सभी symbol के लिए transition इसी state में दिखाए जाएंगे इसे आप step 2 में देख सकते हैं एक a आने के बाद a अथवा b कुछ भी आने पर बनने वाली सभी string accept होनी चाहिए अता state q1 से a तथा b के लिए हम transition इसी state में दिखाएंगे इसे आप step 3 में देख सकते हैं क्योंकि हर एक state तथा हर एक symbol के लिए transition define किया गया है अता step 3 में दिखाएगा diagram dv language के लिए dfa को प्रदर्शित करता है हम transitions को table के माध्यम से भी दिखा सकते हैं जिसमें बाएं तरफ का column वर्तमान state को प्रदर्शित कर रहा है तथा दाएं तरफ का column प्रतिक input symbol के लिए transition state को प्रदर्शित करता है यहाँ पर आप दिये गए उधारन के लिए transition table देख रहे हैं अब हम w equal to a, b, ba की processing देखते हैं क्योंकि q0 तथा a के लिए transition q1 में define है अता delta star q0 a, b, ba equal to delta star q1 b, ba होगा q1 से a अत्वा b के लिए transition q1 में ही define हैं अता कोई भी symbol आने पर transition state q1 ही रहेगी क्योंकि state q1 एक final state है अता यह string इस language में होगी अब हम w equal to b, a, a, a की processing देखते हैं क्योंकि q0 तथा b के लिए transition q2 में define हैं अता delta star q0, b, a, a, a equal to delta star q2 a, a, a होगा q2 से a अत्वा b के लिए transition q2 में ही define हैं अता कोई भी symbol आने पर transition state q2 ही रहेगी क्योंकि state q2 एक final state नहीं है अता यह string इस language में नहीं है इस प्रकार हम किसी भी string की processing कर सकते हैं दूसरा उधारा लेते हैं जिसमें sigma equal to a, b दिया गया है तथा हमें a से प्रारंब होने वाली तथा b से समापत होने वाली सभी strings के लिए dfa बनानी है क्योंकि string a से प्रारंब होने चाहिए अता सरप्रतम हम प्रारंबिक state से symbol a के लिए transition नई state q1 में दिखाते हैं क्योंकि string b से प्रारंब नहीं हो सकती अता q0 से b आने पर transition एक नई state q2 में दिखाएंगे जो कि एक dead state होगी अर्थात q2 से a तथा b के लिए transition q2 में ही होगे step 1 में आप इसे देख सकते हैं क्योंकि string b से समापत होनी चाहिए अता हम q1 state से symbol b के लिए transition नई state q3 में दिखाते हैं क्योंकि a b सबसे छूटी string है जो कि a से प्रारंब तथा b से समापत होती है अता q3 को हम final state बनाएंगे step 2 में आप इसे देख सकते हैं क्योंकि एक बार a आने के बाद b से पहले a कई बार आ सकता है अता q1 से हम a के लिए transition q1 में ही दिखाएंगे तथा अंत में b कई बार आ सकता है अता q3 से हम b के लिए transition q3 में ही दिखाएंगे इसे आप step 3 में देख सकते हैं q3 से पुना a की कोई sequence आ सकती है जो b से समापत होती हो अता q3 से a के लिए transition q1 में दिखाएंगे क्योंकि सभी states से हर एक input symbol के लिए transition अब define हो चुका है अता step 4 में दिखाया गया transition diagram दी हुई language के लिए dfa को प्रदर्शित करता है यहां पर आप दिएगे उधारन के लिए transition table देख रहे हैं non-deterministic finite state automaton non-deterministic finite automaton एक finite state machine है जिसमें किसी input state दता symbol के लिए एक से अधिक transition संभव होते हैं और चारिक रूप से nfa को हम 5 elements के set mn equal to q sigma delta q0 f के रूप में दिखाते हैं जहां q states के set को sigma alphabet को delta q cross sigma union lambda से power set q में transition function को q0 prorambrick state को तथा f final states की set को दिखाता है lmn automaton mn द्वारा accept की जाने वाली language होगी nfa में जहां कई states में transition संभव है हम एक state के साथ शुरू करते हैं और यह जाजने के लिए आगे बढ़ते हैं क्या दिएगे string को स्विकार किया गया है या नहीं string accept नहोंने की स्थिति में हम पीछे की और पुरानी state में जाते हैं और अन्य विकल तलाशते हैं इस प्रकिरिया को back tracking कहा जाता है किसी एक भी transition path से पूरी string read होने पर केदी automaton final state में होती है तो string accept होती है अन्य था नहीं होती है difference between DFA and NFA DFA में किसी state तथा input symbol के लिए एक ही state में transition define होता है जबकि NFA में transition state के power set में define होता है अर्थात किसी state तथा input symbol के लिए कोई भी transition define नहीं हो सकता है अत्वा एक से अधिक states में transition define हो सकता है NFA में बिना कोई input symbol के भी transition संभव है जिसे हम lambda transition कहते हैं एक उदाहरन लेते हैं जिसमें sigma equal to a, b दिया है जता हमें L equal to a, a, b, a, b के लिए NFA बनानी है यहां पर दी की language finite है जिसमें किवल तीन ही instincts हैं क्योंकि NFA में हमें हर एक input symbol तथा state के लिए transition दिखाना आवश्यक नहीं है अता हम programic state से तीन अलग-अलग sequence के द्वारा sequence में दिएगे प्रतिक symbol को read करते हुए अंत में final state में पहुँच सकते हैं दी हुई language के लिए दिखाये गया transition diagram NFA को प्रदर्शित करता है यहाँ पर आप दिएगे उधारण के लिए transition table देख रहे हैं यहाँ पर Q1 के लिए दो output transition states दी गई हैं तर्था कई जगा transition states नहीं दिखाये गई हैं जो कि DFA में संभव नहीं है यदि हम DFA के पुराने उधारण को देखे हैं तो DFA बनाने से पूर्व हमने विभिन steps में अलग-अलग NFA ही बनाई थी उपरोक्त उधारण में यदि हम दिखाये गई तरीके से lambda transition को जोड़ दें तो यहाँ L equal to lambda AABB AAB को accept करेगा हाला कि DFA और NFA की परिभारशों में कुछ अंतर है फिर भी आपचारिक से धानत में यह दिखाये जा सकता है कि वे समान हैं किसी भी NFA के लिए एक समकक्ष DFA अथवा इसके विपरीत किसी भी DFA के लिए एक समकक्ष NFA का निर्माग किया जा सकता है DFA या NFA द्वारा accept होने वाले languages को regular languages कहा जाता है इस lecture में हमने DFA और NFA के बारे में सीखा उनकी आपचारिक परिवाशन से कि ता किसी दीवी language के लिए DFA और NFA को डिजाइन करना सीखा अगले lecture में हम NFA से DFA में रुपांत्रंग या कन्वर्जन करना सीखेंगे धन्यवाद है